Hello guys, you are welcomed your own YouTube channel English Ka JAJBA. You are with Dinesh sir and in today's video we will recite class 9's second poem Rain on the Roof composed by Coates Kinney. Let's recite the poem.
प्यारे बच्चों, इस कविता में कवि उस स्थिति के बारे में बताता है जब बाहर बरसात हो रही होती है और हम अपने घर के किसी कमरे में लेटे रहते हैं या बैठे हुए होते हैं और अपने सपनों में खोए रहते हैं। हम सोचते हैं, हम किसी ऐसे व्यक्ति को याद करते हैं जिसे हम पसंद करते हैं या ऐसे कार्य को याद करते हैं जो हमें करना अच्छा लगता है। ज़्यादातर हम यही सोचते हैं कि बाहर बरसात होती रहे और हम अपने घर में लेटे रहें। इसी प्रकार इस कविता में कवि अपने घर में लेटा हुआ है और बाहर बरसात हो रही होती है। जैसा कि कई इस कविता में बताया गया है, When the humid shadows hover over all the starry spheres. Humid shadows का मीनिंग है प्यारे बच्चों यहाँ पानी से भरे हुए काले बादल, होवर छा जाना, over all the starry spheres, starry spheres आकाश के लिए प्रयोग किया गया है। कवि बताता है कि जब आकाश में काले बादल छा जाते हैं, and the melancholy darkness, melancholy उदास कर देने वाली डार्कनेस अंधेरा और उदासी भरे भरा अंधेरा छा जाता है काले बादलों की वजह से। Gently weeps in rainy tears, और तब बरसात शुरू हो जाती है। व्हाट अ ब्लिस, ब्लिस होता है परम सुख। टू प्रेस द पिलो, तो हमें कितना सुख मिलता है, परम सुख मिलता है। पिलो मीन्स तकिया, अपने तकिए को दबाने में। Of a cottage chamber bed, cottage chamber bed means अपने घर का कमरा। हमें अपने घर के कमरे में पड़े हुए तकिए को दबाने में परम सुख मिलता है, यानी कि हम रेस्ट करना या आराम करना पसंद करते हैं। और वहाँ लेटकर and lie listening to the patter, और लेटे हुए हम सुनते हैं, पैटर होता है बरसात की बूंदों की पट पट की आवाज़, तो उनकी बूंदों की पट पट की आवाज़ सुनना हमें अच्छा लगता है। Of the soft rain overhead, जो बरसात सॉफ्ट रेन कोमल वर्षा हमारे सिर के ऊपर हो रही होती है, उसको सुनना हमें बहुत अच्छा लगता है। इन लाइनों में कवि हमें बताता है कि वह जब अपने कमरे में लेटा हुआ है और उसकी छत पर बारिश की एक एक बूंद गिरती है। जैसा कि बताया गया है इस स्टेंजा, इस स्टेंजा में, every tinkle on the shingles has an echo in the heart, यानी कि सिंगल्स का मीनिंग है छत की टाइल, टिंकल होता है टन टन की आवाज़, और प्रत्येक जो बारिश की वजह से टन टन की आवाज़ पैदा पैदा होती है ऊपर छत पर गिरने से, टाइलों पर गिरने से, वो हमारे मन में या कवि के मन में गूंज पैदा कर देती है। And a thousand dreamy fancies, और हम हज़ारों काल्प फैंसीज होती कल्पनाएं, ड्रीम इस स्वप्न में या कल्पनाओं में खो जाते हैं। इनटू बिजी बीइंग स्टार्ट, और हम उनमें व्यस्त हो जाते हैं, यानी कि कल्पनाएं करना शुरू कर देते हैं। एंड ए थाउजेंड रिकलेक्शंस, और हज़ारों यादें हम याद करते हैं, यानी कि जो पल बीत गए हैं या हमारे मनपसंद जो पल थे, जो मोमेंट हमें अच्छी लगती थी, उनको याद करते हैं। Weave their air threads into woof as I listen to the patter of the rain upon the roof. और जैसे ही पोइट बताता है कि जैसे ही मैं बूंदों की आवाज़ सुनता हूँ अपनी छत के ऊपर, तो हज़ारों कल्पनाएं जो हैं या यादें जो है वो उनका मैं ताना बाना बुनना शुरू कर देता हूँ। एयर थ्रेड्स का मीनिंग है हवाई धागे, यानी कि कल्पनाएं करना, और वूफ का मीनिंग है कर, करगे पर बुने जाने वाले धागों का जाल, यानी कि वो हजारों कल्पनाएं और याद, यादों में खो जाता है, उनका ताना बाना बुनता है। कवि हमें बताता है कि जब बारिश की वजह से वह अपने कमरे में है तो वह अपनी मदर को याद करता है और उनके बारे में सोचता है कि वह किस प्रकार हुआ करती थी। जैसा कि स्टेंजा पढ़ते हैं, now in memory comes my mother as she used in years agone. कवि हमें बताता है कि अब उसकी यादों में उसकी माता आती है, वह अपनी माता को याद करता है। As she used in years agone, जैसा कि वो सालों पहले हुआ करती थी या दिखाई देती थी। To regard the darling dreamers, अपने प्यारे बच्चों के लिए। डार्लिंग ड्रीमर्स का मीनिंग है प्यारे बच्चों यहाँ स्वप्न ले रहे प्यारे बच्चे। As she left them till the dawn, जैसा कि वो उनको छोड़ती थी सूर्य निकलने नि, निकलने तक, यानी कि सुबह के समय तक वो उनको सोते हुए छोड़ती थी या स्वप्न लेते हुए छोड़ती थी और सुबह उनसे मिलती थी। जैसा ही पोएट बताता, ओ I feel her fond look on me, जैसे ही सुबह होती थी मैं महसूस कर सकता हूँ उनकी प्यार भरी नज़र जो मुझे महसूस होती थी। As I list to this refrain which is played upon the shingles by the patter of the rain, जैसा कि मैंने मैं सुन रहा था। रिफ्रेन होता है गीत की स्थायी आवाज़, गीत, उस गीत की स्थायी आवाज़ जो बजाई जा रही थी छत के ऊपर, सिंगल टाइल्स के ऊपर, by the patter of the rain, बरसात की बूंदों की वजह से, पट-पट की जो आवाज़ की वजह से जो गीत पैदा हो रहा था उसको पोएट सुन सकता था। प्यारे बच्चों, ये थी आपकी poem rain on the roof, जिसमें कवि हमें बताता है कि किस प्रकार वह कमरे में रहकर अपने सपनों में खोया रहता है।
और उम्मीद है अब आपको ये पोयम अच्छे से समझ में आ गई होगी। जिस बच्चे को कोई परेशानी है, थोड़ी बहुत समझ में नहीं आई है, वो इसको दोबारा से सुने और इसको अच्छे से समझने की कोशिश करे। अब जो आपकी स्क्रीन पर important question short answer type question दिखाई दे रहे हैं, आपको इन्हें लर्न एंड राइट करना है और इनको अच्छे से प्रिपेयर करना है। और उम्मीद है आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी। तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। जय हिंद, जय भारत। Have a nice day.